हेलो गाइज, मेरा नाम है RAJENDRA PHADTARE. इस चैनल पे दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आप सभी जीमेल आईडी यूज़ करते हैं, लेकिन जीमेल आईडी का अकाउंट क्रिएट करते समय जो दोस्तों आप नाम डालते हैं, डेट ऑफ बर्थ डालते हैं, या आपका जो Phone No है या Recovery Email id डालते हैं, अगर इसमें दोस्तों आपको कुछ भी चेंज करना है, मतलब अगर आपका नाम इनकरेक्ट है तो आप आसानी से वो भी चेंज कर सकते हैं। अगर आपको डेट ऑफ बर्थ चेंज करना है तो वो भी चेंज कर सकते हैं। Recovery Email id भी आप चेंज कर सकते हैं। आपका Mobile नंबर अगर आपको चेंज करना है तो वो भी चेंज कर सकते हैं आसानी। तो, तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि वो कैसे चेंज करना है। अगर आपका नेम है या डेट ऑफ बर्थ है उसको आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपका Mobile का ब्राउज़र ओपन करना है। Mobile के ब्राउज़र में ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो Mobile ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों आपको क्या सर्च करना है, गूगल अकाउंट सर्च करना है। तो गूगल अकाउंट में डाल दिया, इसको सर्च कर देता हूँ। सर्च करने के बाद दोस्तों इधर आपको ऊपर आ जा, आ जाएगा, ये देखिए गूगल अकाउंट। तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये देखिए इधर ऊपर आपको ये साइन इन का बटन दिख रहा है। तो इस, इस पे मैंने ऑलरेडी साइन इन किया है, तो आपको अगर आपने किया नहीं रहेगा तो आपको साइन इन करना है इस अकाउंट में। जो आपका जिस अकाउंट का आपको चेंजेस करना है उसको आपको साइन इन करना है। तो मैंने ऑलरेडी साइन इन कर दिया। तो ये देखिए मुझे होम में welcome आ रहा है, आ, welcome आ गया, जो आपका नाम है वो दिख रहा है आपको। अभी इधर कुछ डिटेल्स दिए, आप इसको छोड़ दीजिए। और ऊपर ही ये देखिए इधर आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन दिया है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, पर्सनल इंफॉर्मेशन पे जाना है। ये देखिए जो आपका प्रोफाइल है वो ओपन हो गया। तो अभी दोस्तों ये देखिए मेरा नेम है, बर्थ डेट है, जेंडर है, पासवर्ड है, कॉन्टैक्ट है, आ, मतलब कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, मतलब जो आपका जीमेल आईडी है, ईमेल आईडी, Phone No है। तो अभी दोस्तों मैं आपको इधर आपका जो नेम है वो आप आसानी से इधर क्लिक करके, मतलब नेम के ऊपर क्लिक करना है और आप, आप आसानी से चेंज कर। अगर आपको नेम चेंज करना है तो इसके ऊपर उसको कट करके आप जो आपका नेम है वो चेंज कर सकते हैं और सेव पे, सेव पे आपको क्लिक करना है, फिर उसके बाद सेव हो जाएगा। तो अभी तो मैं चेंज नहीं करने वाला, तो इधर कैंसिल करना है। आपने चेंज करने के बाद आपको सेव करना है। तो इस अभी इधर बर्थ डेट है आपका, Birthday, बर्थ डेट आपको अगर दोस्तों चेंज करना है तो आपको एक ध्यान में रखना है, जैसे आप डेट ऑफ बर्थ चेंज करते हैं उसके बाद आपका जो एक आईडी आप, आपको प्रूफ के लिए अपलोड करना पड़ेगा, तभी आपका वो अप्रूव हो जाएगा, वरना आपका जो अकाउंट है कुछ दिनों के लिए बंद कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप डेट ऑफ बर्थ चेंज करते हैं तो आपको आईडी प्रूफ उधर अपलोड करना पड़ेगा। तो आप जेंडर आसानी से चेंज कर सकते हैं, आपका पासवर्ड भी चेंज, चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपने रिकवरी, Recovery Email id नहीं डाला रहेगा तो आप इधर इधर इस ईमेल आईडी पे क्लिक करके ये देखिए, ये जो आपका है वो ऊपर का वो चेंज नहीं होता है, गूगल अकाउंट ईमेल दिया है वो चेंज नहीं होता है, जो आपका आईडी रहते हैं वो चेंज नहीं। इधर ऐड रिकवरी ईमेल का जो ऑप्शन ऑप्शन आया है इसको आप आसानी से चेंज कर सकते थे। इसके ऊपर आप क्लिक करके आसानी से ये देखिए ऐड करने के बाद आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा, क्योंकि तभी आप आगे एक्सेस लेते हैं। तो इधर से मैं बैक ले लेता हूँ, तो हो गया ऐड रिकवरी। तो इधर से आप डाल सकते हैं, एडवांस में कुछ दिए आपको डिटेल्स, सॉरी इसको बैक ले लेता हूँ। एडवांस में कुछ दिए तो आप इसको पढ़ सकते हैं, तो अभी तो मैं बैक ले लेता हूँ। उसी तरह से आप रिकवरी ईमेल आईडी डाल सकते हैं। अभी कॉन्टैक्ट नंबर अगर आपको चेंज करना है तो अगर आपका कुछ रीज़न के वजह से अगर आपको कॉन्टैक्ट नंबर चेंज करना है तो कॉन्टैक्ट नंबर पे आप क्लिक करके, मतलब Phone No आप ये देखिए इसके ऊपर आप क्लिक करके, ये देखिए इस पेंसिल के ऊपर क्लिक करके आप उसको एडिट कर सकते, चेंज कर सकते। इसके लिए भी आपका जो पासवर्ड है वो मांगा जाएगा, तो पासवर्ड डालने के बाद ही आप उधर एडिट कर पाएंगे। अगर आपको वो डिलीट करना है तो इधर आपको बॉक्स दिया है डिलीट का, उसके उसके ऊपर आप क्लिक करके आसानी से उसको डिलीट कर सकते हैं। तो मैं बैक ले लेता हूँ, इसको भी बैक ले लेता हूँ। तो इसी तरह से दोस्तों आप, आप सभी जो डिटेल्स है वो चेंज कर सकते हैं, मतलब मतलब आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर आपका कुछ भी डिटेल्स मतलब नाम है, बर्थ डेट है, वो आप आसानी से आपका चेंज कर सकते हैं, आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको भी चेंज करना है तो आप आसानी से ये वीडियो देख के आसानी से चेंज कर सकते हैं। और दोस्तों के लिए, दोस्तों को अब आगे अगर दोस्तों को आपके मालूम नहीं तो आप इस वीडियो को सेंड करके उसको भी Share करके मालूम चल सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर हमारे ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को Share करना और हमारे चैनल को दोस्तों Subscribe करना मत भूलना, क्योंकि ऐसे वीडियो में दोस्तों आपके लिए लाता रहता है। Thank you so much दोस्तों, जय हिंद।